हेलो गाईस मैं हूँ सुमोन आप देख रहे हैं सुमोन टेगनों दस्तो आज इस वेडियो में रियल मी 3 प्रो का डिटेल कैमेरा रिव्यू करेंगे और देखेंगे 14,000 रूपीज में कितना है दम इस रियल मी 3 प्रो में ऐसे भी इस चैनल में रियल मी 3 प्रो का गिवावे च के सार्या और नहीं तो सेंसरे नहीं को सेंसर नहीं दिया है रियल मी 3 प्रो में सेल्फी कैमेरा में आफ आते हैं टविग मैं क्योंकि मैं आपको बता दिता हूँ, फास्ट में पहले मैं आपको कुछ video sample दिखाऊंगा, जो कि मैं day में and night में खीचा हूँ, उसके बाद उसका slow motion दिखाऊंगा, and end में इसका picture quality दिखाऊंगा, जो कि 64 megamical से खीचा गया है, ported mode में खीचा गया है, HDR में and normal में, तो एके करके सुरू करते हैं, पहरे देख लेते हैं, daylight में इसका video quality या video sample, दोस्तों एह है realme 3 pro का selfie camera, आप देख सकते हो, इसका quality कैसा है, यहाँ पे stabilization बिल्कुली नहीं है, अगर आप vlogging के लिए खरीदना चाहते हो, तो बिल्कुल आपके लिए फोन नहीं है, और इसका sound quality है, आप देख सकते हो, और जो sun है, वो directly मेरे face में आगे गिर रहा है, तो आप देख सकते हो, इसका quality कैसा है, और sun की opposite में आगर जाके मैं आपको दिखा देता हूँ, तो आप देख सकते हो, इसका quality कैसा है, तो selfie camera इसका ऐसा ही है, तो चलिए इसका back camera कैसा है, और उसका quality मैं आपको दिखा और आपको दिखा दिता हूं इसका आटो फोकस कैसा है तो देख लेखे इसका वाटो फोकस बहुत यह अच्छा है आप देख सकते हैं तो तुरंधी जो फोकस है वो यह का दिख लेते हैं उसके बाद स्लु मुससां में और दोस्तों यह जो वीडियो सूट हो रहा है आप्ट यहांओ का वीडियो मुँषितु नहीं है आप यहां पे देख साकते हो ठीक तक स्लो मोसा नहींै कि रेट्बि नोट 7 रिटिकए ने हाए और यहां पे देख साकते हो बोटल में पानी लेकर उपर की तरफ छिदाग रहूं आप यहां फिछ साकते हो कैसा है ग्वालिटी इसका के सील कश logr hush और गईस यह था इसका super slow motion and slow motion अभी आप चलते हैं कोच picture की तरफ दोस्तों जो पहला picture है ओए गईस एक poster का picture है आप यहाँ पे देख सकते हो जो कि 64 megapixel से खिचा गया है और मैं आपको इसको जूम करके दिखा देता हूँ इसका quality उतना खास नहीं है picture में बहुत noise आ रहा है और जूम करने के बाद picture बहुत ही पढ़ रहा है आप यहाँ पे देख सकते हो लेप सेट की तरफ 64 megapixel से खिचा गया simple and जो right side की तरफ है ओ 16 megapixel से खिचा गया आप यहाँ पे देख सकते हो दोनों phone का लगबग sim दिखाई दे रहा है और गईस अभी जो non HDR में खिचा गया है उसका picture quality मुझे अच्छा देखाई दे रहा है क्योंकि जो HDR में अगर आप मेरे face की तरफ देखोगे same time में खिचा गया है अगर आप face की तरफ देखोगे तो अंधेरा दिखाई दे रहा है जबकि non HDR में आपको clearly दिखाई दे रहा है तो इसका picture quality मुझे non HDR में काफी अच्छा लगा generally HDR का अच्छा होता है आप देख लेते हैं इसका कुछ ported mood में simple and normal mood में यह जो आप दोस्तों जो picture देख रहे हूँ एक ported mood में खिचा गया है and एक normal में खिचा गया है आप देख साकते हो दोनों picture का quality काफी अच्छा है ऐसे भी इसका जो ported mood में काफी अच्छी तरीके से focus किया है and background को blur भी किया है दोस्तों अगर मेरे edge देखोगे edges देखोगे बाल का जो edges है काफी अच्छी तरीके से edge manage किया है and उसी तरह blur किया है आप यह पे picture देख साकते हो अभी देख लेते हैं कुछ selfie camera sample दोस्तों आप यह पे इसका selfie camera sample देख साकते हो अगर आप background देखोगे तो आप यह पे देख साकते हो background काफी अच्छी से किया है and जो natural color है ओ दिखाई दे रहा है realme 3 pro में यह जो picture लिया गया है ओ है guys आप यह पे देख साकते हो जो पेड़ है जो गाज है ओ आप देख साकते हो काफी natural color दिखाई दे रहा है जो की natural होता है ओ आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है redmi phone में क्या होता है तोड़ा yolo type का picture दिखाई देता है लेकिन guys यहाँ पे अच्छी तरीके से manage किया है आप यहाँ पे picture देख साकते हो और guys इसका कुछ camera sample भी दिखाता हूँ जो की selfie camera sample जो की night में लिया गिया है आप यहाँ पे देख साकते हो उतना खास नहीं है बहुत noise आ रहा है इसका night में जो picture quality है back set की तरह देखोगे तो मैंने कुछ night mode में जो picture quality होता है ओ मैंने कुछ खिचा है अभी जो तीन picture है आप यहाँ देख साकते हो जो लेप सेट की तरब जो picture है ओ यह गईस नॉर्माल picture एंड गईस जो middle में जो picture है ओ यह गईस night mode on करके खिचा गया है एंड गईस जो third picture है ओ यह गईस flash on करके खिचा गया है जो flash on करके खिचा गया है ओ काफी अच्छे तरगे से दिखाई दे रहा है लेकिन गईस जो night mode और गईस जो normal mode ओ दोनों फोन में ज़्यादा तर ओ दोनों picture में फोन में नहीं picture में जदा तर difference नहीं है हाँ थोड़ा भहुत difference है लेकिन गईस जदा तर difference नहीं दिखाई दे रहा है दोस्तों यहाँ पे जो picture है वुग charging charger का adapter का picture है आप यह देख साकते हो यह indoor में लिया गया है काफी अच्छ तरह के से focus किया है और काफी अच्छा quality है अगर मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ तो इसका picture भी काफी अच्छा है और नीचे की तरब देखोगे तो photo में noise बहुत आ रहा है अंदरे में अगर आप picture खीचोगे तो बहुत noise आएगा आप यह पे देख साकते हो और गईस यह जो picture है आप यह पे देख साकते हो बहुत अच्छे तरीके से फोकस किया है अगर background को देखोगे तो natural color दिखाए दे रहा है मैं अगर आपको जूम करके दिखाता हूँ तो थोड़ा बहुत noise भी है लेकिन picture quality काफी अच्छा है Realme 2 Pro से Realme 3 Pro में बहुत इंप्रूब किया है मैं आपको यहाँ पे थनसाब देना चाहता हूँ Realme 3 Pro को यहाँ पे मैंने एक group sample ग्रूप picture लिया हूँ आप यहाँ पे देख साकते हो हम लोग तीनों है और यहाँ पे तीनों लोगों का जो face है वो अच्छे तरह के से recognize किया है and background को अच्छे तरह के से blur भी किया है मैं बहुत front में हूँ and दो बंदा जो है मेरा जो दो friend है वो बहुत वीचे खड़ा है आप देख साकते हो यहाँ पे उन दोनों का जो face है उन दोनों का face भी अच्छे तरह के से focus किया है and background को सही तरीके से blur भी किया है आप यहाँ भी देख साकते हो और गईस एथा Realme 3 Pro का camera review ऐसे भी मेरे YouTube चैनल में first camera review है Realme 3 Pro का कैसा लगा मेरा camera review comment box पे जरू बताना वीडियो अच्छा लगा तो like करके जरू बताना and subscribe करके बिल एकन को भी जोर से बजा देना तो guys इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले एक फ्रेस वीडियो में तब तक हमरे साथ बोलते हैं यह वरत माता की जै